तो नेक्स्ट मॉडरर इस और इस टिक्टिसॉरस टिक्टिसॉरस चैसे के सिंपलर टर्म्स में हम इसको दिखते हैं अगर कोई भी इनसान अचानक से बहुत तेजी के साथ एक रेपेटिटिव जो है मुवमेंट करता है या पिर एक साउंड बनाता है जिसका उस पर कोई कंट जाता कि यहां फिर तरह स्क्टिव Alrighty, तनों और प्रता है मुवमेट होती है और इसमें मैं वह इसमें और शाएंड दोनों को हम तिक्स कहता है अचानक से आसर एंचानक ही चले जाते है ये तब वर्स होते हैं जब एक इनसान जो है वो स्ट्रेस में होता है स्ट्रेस्फुल सिच्वेशन में वो और ज्यादा हो जाती है टिक्स जो है तो इसको थेरपी से हम कवर कर सकते हैं वो टिक्टिसॉरस को मैनेज किया जा सकता है विद थेरपी तो कुछ common symptoms हैं टिक्टिसॉरस के जैसे कि मोटर टिक्स हैं जिसमें मूवमेंट की टिक्स होती है याई एक particular मूवमेंट जो है वो अचानक से start हो जाती है और वो repeated होती है sudden अचानक होती है fast होती है involuntary होती है एक person का उस पर कोई control नहीं होता आई ब्लिंकिंग है तो अचानक से आपकी आई ब्लिंक करना शार्ट कर देगी और लोग कन्फ्यूस हो जाएंगी कि आप क्या कर रहे है और वोकल टिक्स है याई की sound को आपर बार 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 पर पर ब्रोड्यूस कर रहे हैं जिसका कोई meaning नहीं है और जिससे याई दूसरे सब्सक्राइब हो जाते हैं कि यह क्या है याई यह रपीटिट होती है और इन डोग कोई control नहीं होता उन पर लाइक स्निफिंग है जिसमें आप सुनते हैं और बार बार उस तरह के जो है वह परफॉर्म करते हैं और गरंटिंग है गरंटिंग इस रिलेटी तो दी गर्गराना याई आप जो है फ्रॉर्ट क्लेरिंग करें और इन कोपरोलेलिया है जिसमें इन वॉल्ट्री यूज ऑफ उप्सीन लेंगविज ठीक है इस तरह की लेंगविज जो के इन प्रॉपरिट होती है उसका यूज करना इकोलेलिया है इकोलेलिया मेन आपने दूसरों के जो वर्ड्स हैं जो फ्रेजिस हैं उसको आप रपीट करते जाते हैं बार बार कॉम्पलेक्स टिक्स यानि बहुत से पिछीज़दा टिक्स भी होते हैं I hope I made it clear if you have any confusion you can ask in comment section मिलते हैं next video में till then take care